21 साल का लड़का जिम स्टोर डकैती में हुई हत्या के बारे में अखबार में पढ़ता है और बताता है, ये कोई डकैती नहीं, बल्कि डकैती की आड़ में जानबूझकर की गई हत्या है, क्योंकि मरने वाला एक स्टोर बॉय नहीं, बल्कि एक एजेंट था। और ये सब मुझको कैसे पता? क्योंकि मैंने पहले एफबीआई में काम किया है और इस हत्या के बारे में मैं खुद जांच करूंगा। जिम ये सब एनिमल हॉस्पिटल में बैठा हुआ वहाँ के कुत्तों को बता रहा था। तभी वहाँ का ओनर आकर उसको धक्के मारकर नौकरी से निकाल देता है। उसके बाद वो कुछ बच्चों से बात करता हुआ उनको बताता है कि पंद्रह साल की उम्र में मैंने गाय का आर्टिफिशियल हार्ट बनाया था और मेरे पास बहुत ज्यादा पैसा है। अब मैं उनको विदेशों में जाकर निवेश करूंगा। असल में जिम एक आलसी और अपने ही सपनों की दुनिया में रहने वाला लड़का है। वो बहुत लंबी लंबी फेंकता है, जिस वजह से शहर के लोग उसे झूठा बोलते हैं और इसी कारण हर बार वो नौकरी से निकाल दिया जाता है। एक बूढ़ा व्यक्ति जिम को समझाता है कि तुम्हारी उम्र में सभी लोग सीरियस होकर अपना काम करने लगते हैं। तो जिम उनसे कहता है, मैं उन लोगों के जैसा नहीं हूँ। तो बूढ़ा व्यक्ति उससे कहता है, तुमको अपने लिए कुछ न कुछ सोचना पड़ेगा। तभी वहाँ जोशी नाम की लड़की पेट्रोल भरवाने आती है। वो इतनी सुंदर होती है कि जिम उसे देखता ही रह जाता है। जोशी जिम को देखकर मुस्कुराती है। तो जिम कूल दिखने के लिए एविएटर ग्लासेस पहनकर सिगरेट निकालता है। जोशी उसको ऐसा करते देख बहुत हंसती है। तभी जिम के पिता वहाँ आकर उसको नौकरी से निकाल दिए जाने की वजह से उस पर गुस्सा करते हैं और उसे पकड़कर घर ले आते हैं। वहाँ उसके भाई बहन उसकी बहुत बेइज्जती करते हैं, पर जिम पर कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो उसका पिता उससे कहता है, अगर तुमको यहाँ रहना है तो तुमको अब किराया देना होगा। इस बात पर पूरा परिवार सहमत होता है। जिम सबकी शक्लें देखता रह जाता है। अगली सुबह उसका पिता उसको दूसरे स्टोर पर नौकरी करवाने के लिए अपने साथ ले जाता है और वो जिम से कहता है, अगर ये नौकरी तुमको नहीं मिली तो वो उसको अपने भाई के पास सेंट लुइस बागबानी करने के लिए भेज देंगे। अब मजबूरी में जिम स्टोर मैनेजर के पास इंटरव्यू देने जाता है। मैनेजर उसको कोई और समझकर ऑपरेशनल मैनेजर की पोस्ट के लिए चार हजार डॉलर महीने पर रख लेता है, लेकिन जैसे ही उसके बॉस का कॉल उसे आता है तो वो जिम को बताता है कि एक गलती हो गई है, हम तुमको यहाँ नाइट क्लीनर बॉय की नौकरी ही दे सकते हैं जो लगभग साढ़े सात सौ रूपए महीना होगी। जिम मजबूरी में उस नौकरी के लिए भी हाँ कह देता है। दूसरी तरफ जोशी का पिता मिस्टर रोजर दो लोगों के साथ बिजनेस की बात कर रहा होता है। तभी जोशी चुपचाप अपने रूम में जा रही होती है तो उसका पिता उसे आवाज लगाकर बुलाता है और उन दोनों लोगों से मिलवाता है जो गवर्नर के ऑफिस से आए थे। जोशी ना चाहते हुए भी उनके सामने आकर जानबूझकर अपना कोट उतारती है। जीन्स टॉप में वो बहुत सुंदर दिख रही होती है। वो उनमें से एक आदमी के होठों पर किस करती है और दूसरे से हाथ मिलाकर अपने रूम में चली जाती है। उसका ऐसा करने की वजह से उसके पिता का मुंह खुला का खुला रह जाता है। फिर वो उसके रूम में आकर उससे कहते हैं, तुमको पता भी है तुमने आज क्या किया है, और कहकर गुस्से से वहाँ से चले जाते हैं। उसी रात वो लुटेरे जिनकी खबर अखबार में छपी थी, एक कपल से उनकी कार छीनकर भाग जाते हैं। अगली सुबह जिम काम पर जाने के लिए लिमोजिन हायर करता है, जिसको देखकर उसका पिता चौंक जाता है, लेकिन उसकी माँ खुश होती है। फिर रास्ते में उसको बच्चे मिलते हैं तो वो उससे पूछते हैं कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो जिम बताता है कि वो बिजनेस ट्रिप पर जा रहा है। पहले वो बुल्गारिया के उपराष्ट्रपति से मिलेगा और फिर रात को डिनर पर उसकी मीटिंग ऑस्ट्रिया की रानी के साथ है। बच्चे उसे देखते रह जाते हैं। उनके लिए जिम किसी हीरो से कम नहीं था। जिम स्टोर पहुंचते ही ऐसा बिहेव करता है कि जैसे वो खुद ही बॉस हो।
जोशी भी उसी स्टोर पर शॉपिंग करने आती है, पर साथ ही साथ वो वहाँ रखे सामान को चुराने लगती है। फिर कुछ देर बाद स्टोर बंद होने का अनाउंसमेंट होता है। अब रात को स्टोर का मालिक जिम को बताता है, स्टोर सुबह सात बजे खुलेगा, तब तक तुम सारे स्टोर की सफ़ाई करोगे, लेकिन किसी भी सामान को नहीं छुओगे और किसी भी खाने वाली चीज़ को नहीं खाओगे। फिर वो लाइट्स को ऑटो मोड में लगाकर जिम को वहीं स्टोर में बंद कर देता है। जिम उसके ऐसा करने की वजह से घबरा जाता है और उससे स्टोर की चाबियाँ माँगता है। तो मालिक उससे कहता है, नौकरी की पहली रात किसी को भी कोई चाबी नहीं मिलती और कहकर वहाँ से चला जाता है। तभी स्टोर की इमरजेंसी लाइट्स को छोड़कर सारी लाइटें बंद हो जाती हैं। जिम की हवा निकल जाती है। फिर रात को नौ बजे वो पावर स्विच को ढूंढकर लाइट ऑन कर लेता है। अब वो सफ़ाई करना शुरू करता है, लेकिन मशीन सही से न चला पाने की वजह से चीज़ों को और बिखेर देता है। वो सिर्फ़ पंद्रह मिनट काम करके ही थक जाता है और अपना ब्रेक लेता है। वो वहीं रखी चीज़ों को खाने लगता है। फिर वो टाइम पास करने के लिए मूवी देखता हुआ कोल्ड ड्रिंक और पॉपकॉर्न खाता है। उसके बाद वो अपने पिता को कॉल करके जगा देता है और वो उनको इस क्रिसमस पर क्या गिफ्ट देगा उसके बारे में बात करने लगता है। उसका पिता फ़ोन उसकी माँ को दे देता है तो उसकी माँ उससे कहती है, बेटा बहुत लेट हो गया है। तो जिम उनको गुड नाइट बोलकर फ़ोन रख देता है। फिर वो बोरियत से बचने के लिए जो कुछ भी कर सकता था वो करता है और बीच बीच में सफ़ाई करने की कोशिश भी करता है। उसको स्केटिंग करते समय जोशी वहीं खड़ी मिलती है। जिम कंफ्यूज सा उसे देखता रह जाता है और वहाँ रखे सामान से जाकर टकरा जाता है। जोशी उसके पास आकर बड़े प्यार से उससे पूछती है, क्या वो ठीक है और यहाँ क्या कर रहा है? जिम उसको बताता है, वो यहाँ काम करता है। जोशी सभी से धीमी और प्यार से बात किया करती है, जिसकी वजह से सामने वाला उसकी खूबसूरती के साथ साथ उसकी आवाज़ का भी दीवाना हो जाता है। दूसरी तरफ़ जोशी के पिता रात को पुलिस वाले के साथ उसको ढूँढने निकलते हैं तो पुलिस वाला उनसे कहता है, हो सकता है वो अपने किसी दोस्त या बॉयफ्रेंड के पास गई हो। तो उसका पिता गुस्से में बोलता है कि अपनी बकवास बंद करो और मेरी बेटी को ढूँढने में मेरी मदद करो। फिर जिम जल्दी से कपड़े बदलता है और जोशी से पूछता है, तुम इस समय यहाँ क्या कर रही हो? तो बताती है कि वो शॉपिंग करने आई थी, पर चेंजिंग रूम में ही सो गई। फिर जिम डिनर करने के लिए नई क्रॉकरी का इस्तेमाल करता है और जोशी को बताता है कि उसके पिता सीमेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं और अपनी फैमिली के बारे में बताता हुआ ये जताता है कि वो बहुत अमीर है। तो जोशी उसकी बात काटते हुए उससे पूछती है, क्या तुम हमेशा इतना बोलते हो? तो जिम बताता है हाँ मुझको बातें करना पसंद है। डिनर के बाद दोनों साथ बैठे होते हैं तो जिम सिगार पीने लगता है। जोशी उससे पूछती है, तुम हमेशा सिगार पीते हो? तो जिम कहता है हाँ। तभी जोशी उससे कहती है, शहर के लोग तुम्हें झूठा बोलते हैं, क्या ये सच है? तो जिम उसकी बात सुनकर उससे कहता है, लोग मुझसे जलते हैं और तुम लोगों पर ध्यान मत दो, क्योंकि वो लोग तुमको भी परेशान करने वाली लड़की बोलते हैं। जोशी उसकी बात सुनकर मुस्कुरा देती है। तो जिम उससे पूछता है, तुमको मेरे बारे में क्या लगता है? तो जोशी उससे कहती है, मैं तुम्हें सही से जानती ही नहीं हूँ। इस पर जिम उसे बताता है, हम सत्रह साल से एक साथ एक ही स्कूल में पढ़े हैं। उसको सुनकर जोशी कहती है, लेकिन मैं तुमसे कभी पर्सनली मिली ही नहीं, इसलिए मैं कुछ नहीं जानती। अब जोशी उसको एक राज बताती है कि वो चेंजिंग रूम में सोई नहीं थी, बल्कि जानबूझ के रुकी थी। वो कहती है कि असल में मुझमें हिम्मत नहीं थी, क्योंकि मैंने कुछ चीजें चुराई थी और पकड़े जाने के डर की वजह से मैं छुप गई, क्योंकि अगर मैं पकड़ी जाती तो मेरे पिता की इज्जत खराब हो जाती। तो जिम उससे कहता है, पर तुम्हें तो पैसे की कोई दिक्कत ही नहीं है। तो उसकी बात काटती हुई वो उससे कहती है, तुम कैसे भी हो पर तुम खुश हो। जिम उसकी बात सुनकर चौंकता है और कहता है, मैं कहीं से भी खुश नहीं हूँ। फिर उसे अपनी असलियत बताता है कि पूरा शहर मुझे झूठा बोलता है और मेरा परिवार मुझ पर हंसता है। तो जोशी उसे समझाती है कि तुम आजाद हो, तुम्हारी जिंदगी को कोई और कंट्रोल नहीं कर रहा, लेकिन मेरी जिंदगी मेरे पिता कंट्रोल करते हैं। उसके बाद जोशी म्यूजिक प्ले करके अकेले डांस करने लगती है। जिम भी उसे देखकर डांस करने लगता है। अब वो अपने परिवार और घर के बारे में उसे सच बताता है। तो जोशी खुश होकर उससे कहती है, मैं सच में तुम्हारे जैसी जिंदगी जीना चाहती हूँ। तो जिम कंफ्यूज होता हुआ उसे पूछता है, पर तुम्हारे पास पैसा है, सारे आराम हैं, फिर भी तुम मेरे जैसी जिंदगी क्यों जीना चाहती हो? तो वो बताती है, क्योंकि तुम आजाद हो, पर तुम अपनी आजादी का यूज ही नहीं कर रहे और यही बात मुझको दुखी कर रही है। उसकी बात सुनकर जिम उसको बेवकूफ बोलता है। तो वो सीरियस होकर उससे कहती है, हाँ मैं बेवकूफ हूँ। जिम और कंफ्यूज हो जाता है और उससे कहता है, तो तुम अपने पिता से कह क्यों नहीं देती कि तुम भाड़ में जाओ, मुझको अपनी जिंदगी जीनी है। इस पर जोशी उदास होकर उससे कहती है, क्योंकि मैं अकेले नहीं रहना चाहती। फिर जोशी उससे पूछती है, क्या तुम हमेशा के लिए मेरे साथ लॉस एंजलिस चलना पसंद करोगे? तो जिम उसके पिता के बारे में पूछता है कि उनका क्या होगा। वो कहती है, उनको पता चलेगा कि मैंने अपने दम पर अपना रास्ता बनाया। जिम साथ चलने के लिए मान जाता है। जोशी उसकी बात सुनकर खुश हो जाती है और उसको बताती है कि मेरे पर्स में बावन हजार डॉलर हैं, यानी कि लगभग बयालीस लाख रुपए। जिम उनको गिनता है। उसने अपनी पूरी जिंदगी इतना पैसा नहीं देखा था। फिर जिम उसको बताता है कि जब हम स्कूल में थे तो हमारी होम कमिंग पर एक डांस पार्टी थी। तुमने और मैंने एक साथ डांस किया था, पर हमारी जिम्नास्टिक की टीचर ने हमें अलग पेड़ दे दिए। तो जोशी कहती है, पार्टी मुझे याद है, पर तुम्हारे साथ डांस मुझे याद नहीं। फिर जिम उसे अपने दिल की बात बताता हुआ कहता है, मैंने हमेशा से उस डांस को पूरा करने का सपना देखा है, और कहता है, ये मेरी जिंदगी का एक छोटा सा हिस्सा है जो अधूरा है। जोशी उसकी बात सुनकर इमोशनल हो जाती है। अब वो उसके साथ डांस करती है, एक रोमांटिक डांस। डांस करते करते जोशी उसको गले लगा लेती है। जिम हल्के से उसकी कमर पकड़ता है और दोनों किस करते हैं। फिर दोनों एक दूसरे से लिपटे हुए बहुत देर तक डांस करते हैं। वो इंटीमेट होते हैं। तभी पुलिस वाला स्टोर के बाहर आकर खटखटाता है। जिम कपड़े पहनकर उसके सामने आता है तो वो जिम से जोशी के बारे में पूछता है, क्या तुमने उसको देखा है? जिम साफ मना कर देता है और पुलिस वाला जोशी के पिता के साथ वहां से चला जाता है। अब दोनों स्टोर के अंदर स्केटिंग करते हुए बहुत हंसते हैं। जोशी शायद ही कभी इतना खुश हुई हो जितनी वो आज थी। तभी उनके सामने लुटेरे आ जाते हैं। चारों की टक्कर हो जाती है। इससे पहले लुटेरे होश में आए, जिम मेन पावर ऑफ करके जोशी के साथ चेंजिंग रूम की टेबल के नीचे छुप जाता है।
जोशी जिम के ठीक ऊपर लेटी होती है। वहाँ वो जिम से पूछती है, क्या तुमको ऊपर आना है? तो जिम मना कर देता है। लेकिन लुटेरे उन दोनों को पकड़ लेते हैं और अपने सामने ज़मीन पर दोनों को उल्टा लिटा देते हैं। जिम उन दोनों से बात करने के लिए उन्हें अपने पास बुलाता है और कहता है, तुम दोनों बेकार में ही 500 करोड़ की ड्रग डील के बीच में आ रहे हो। जोशी समझ जाती है कि इसने फेंकना शुरू कर दिया है और परेशान हो जाती है। जिम बात को कंटिन्यू करता हुआ बताता है, वो माफिया दस मिनट में यहाँ आ जाएँगे और इससे पहले तुम दोनों को कुत्ते की मौत मारें, तुम्हारे पास पाँच मिनट हैं। इस स्टोर में से जो भी चीज़ लेना चाहते हो, ले लो और चले जाओ। तो वो जोशी से उसके बारे में पूछते हैं तो बताती है कि मैं इसकी बंधक हूँ। दोनों लुटेरे कंफ्यूज हो जाते हैं। तभी जिम नाटक करता हुआ ऐसा माहौल बना देता है कि जैसे माफिया आ गया है और बड़ी चालाकी से उनसे बंदूक ले लेता है और अब वो उन दोनों को ज़मीन पर लिटा देता है। जोशी जिम की चालाकी देखकर बहुत खुश होती है। तभी एक लुटेरा उनसे कहता है, इन बंदूकों में कोई गोली ही नहीं है। तो जिम चुपचाप उनकी बंदूक वापस कर देता है। तभी लुटेरा वो गन चलाता है। उसमें गोलियाँ होती हैं। वो दोनों को फिर से पकड़ लेते हैं। अब जोशी समय को देखकर भाप जाती है तो वो लुटेरों को प्रपोजल देती है और एक लुटेरों को अपने सामने हॉर्स राइड पर बैठाकर कहती है, क्यों ना हम तीनों मिलकर इस स्टोर को लूट लें और यहाँ से साथ भाग जाएँ। वो राज़ी हो जाते हैं और फिर तीनों मिलकर स्टोर लूटने लगते हैं। वो सामान को इकट्ठा करके अपनी गाड़ी में डालने के लिए ले जाने लगते हैं। जिम उन तीनों को रोकने की कोशिश करता है, पर लुटेरा उससे कहता है, अगर तुम बीच में आए तो मैं तुम्हें मार दूँगा। जिम बड़ी हैरानी से जोशी की तरफ़ देखता है। वो भी यही कहती है कि तुम बीच में मत पड़ो। जिम दुखी होकर वहीं बैठ जाता है। वो लोग जल्दी से सामान गाड़ी में डालने लगते हैं। तभी जोशी मौका पाकर उनकी गाड़ी लेकर भाग जाती है। लुटेरे उस पर गोलियाँ चलाते रह जाते हैं। इतने में जिम स्ट्रॉन्ग रूम में जाकर बंदूक निकाल लेता है। दोनों लुटेरे वापस स्टोर में आ जाते हैं। तभी जिम माइक पर उनको अपनी एफबीआई वाली कहानी सुनाना शुरू कर देता है, जो वो हमको इस कहानी की शुरुआत में सुना रहा था। लुटेरे जैसे ही उसके पास जाकर उस पर गन तानते हैं तो वो जिम के हाथ में उनसे भी बड़ी बंदूक देखकर डर जाते हैं। जिम गोली चला देता है। इधर जिम का पिता रात भर जिम की चिंता में सो ही नहीं पाता और एक कैफ़े में जाता है, जहाँ जोशी का पिता पहले ही बैठा होता है। इतने में जोशी वापस आ जाती है। वो स्टोर का सारा सामान वापस करती है और जिम के साथ निकल जाती है। दोनों अच्छी सी ड्रेस पहनकर जिम के घर के पास चौराहे पर उतरते हैं। बच्चे उसको देखकर खुशी से चौंक जाते हैं। आखिर जिम सच्चा हीरो निकला। अब वो जोशी के साथ हमेशा के लिए वो शहर छोड़ देता है। इधर पुलिस वाले को स्टोर रूम में दोनों वांटेड लुटेरे मिल जाते हैं। अब जिम और जोशी लॉस एंजलिस पहुँचते हैं और पूल साइड बैठे एंजॉय करते हैं। हॉलीवुड अब जिम वुड बन जाता है और ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है। आशा करता हूँ कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।